विचार आप्रिहेंशन से नहीं आप्जर्वेशन से बनते हैं सिक्षा का महत्वे हर इंसान को देना चाहिए चाहें वो बड़ा हो या छोटा हो महान दर्शनिकों का मानना है कि ज्ञान वो इन्वेस्मेंट है जिसका मुनाफ़ा जीवन के अंध तक मिलता रहता है एक समान ये जिन्दगी जिने के लिए इन्सान को रोटी, कपड़ा और मकान के अलावा अगर किसी चीज का सबसे ज़्यादा जरूरत होती है तो वो है सिक्षा, एजुकेशन आपके पास ज़्यदी धन है तो आप उसे गोल्ड में चन्वर्ट कर सकते हैं धन हो या सोना दोनों का कमौने का ड़र हो सकता है पर यही धन, अगर नॉलेज में चन्वर्ट करते हैं तो वो कभी कम नहीं होगा और नाहीं उसकी चोरी हो सकती है दोस्तो यदि मैं पूछ हूँ कि सबसे सकती साली प्यक्टी कौन है तो आपके मन में विचार आएगा कि जिसके पास धन है सोना चांदी है इने जवारात है जो देश का राजा है या किसी सल्टनत का वारिष लेकिन तारसनी को का मानना है कि मनी, सोना चांदी, हिरे जवारात किसी इनसान को पावरफूल नहीं बनाती अगर बनाते भी हैं तो वो कुछ शमय के लिए बनाते है दोलत आज होगी, कल नहीं सस्त्र का ग्यान तभी तक काम आएगा जब तक सस्त्र जल सकता है पर सस्त्र का ग्यान कभी नहीं रुखता नौलेज का नेवर भी आपसल्योग सस्त्र का ग्यान ज़्यादा असरता प्रभावसाली और सक्तिसाली होता है एक राजा कितने राज्यों पर विजय पराप किया कौन-कौन से सस्त्रों का पर्योग किया यह आपको कभी याद नहीं होगा पर जीरों का खोज किसने की बल्व का अविस्कार किसने किया राष्ट गान को किसने लिखा यह आपको जरूर याद रहेगा इतिहास कवा है कि एक राजा अपने सक्पी के बल पर केवल वही तक पुजा जाता है जहां तक उसका समराजिस फैला है वे केवल अपनी परजा का प्रिय होता है पर अपने ग्यान के कृति फैलाने वाले अलबर्ट अइंस्टाइन, विलियम सेक्स्पियर, रविंद्र नाथ ट्रैगोर शिर्फ अपने जन्र भूमी में ही नहीं बलकि पुरे विश्वर में पुजे जाते हैं संपूर्ण मानवजादी के वे ब्रनसरोत बनते हैं इसलिए आप सबसे आग्रह मेरी यही है कि आप सिखते रहे ज्यान का धनी ब्यक्ति की सम्मान और आदर के योग के बनता है क्यान वो कबच है वो सिल्ड है जो आपके जीवन में आने वाली कठिनायों से रक्षा करेगा फिर किसी भी सास्त्री की अवज़का नहीं होगी नेवर अस्ट्रॉप लर्निंग विकॉज लर्निंग इस डेवर स्टॉप दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो ही लाइक करना सेयर करना और हमसे जुड़े रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना धन्यवाद